जम्मू Kashmir में जैसे जैसे मौसम सर्द होता जा रहा है वैसे वैसे आतंकवादी गतिविधियों के कारण माहौल भी गर्म होता जा रहा है और जिसको अब जिस पर लगाम लगाने के लिए अब सरकार की तरफ से पूरी पूरी कोशिश की जा रही है और Kashmir घाटी के लिए बड़े फैसले लिए जा सकते हैं। आज आपको बता दें, गृह मंत्री अमित शाह और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के बीच इस समय एक मीटिंग चल रही है और जिस मीटिंग में आपको बता दें जो मेन उद्देश्य माना जा रहा है इस मीटिंग का और जो बड़े फैसले लिए जा सकते हैं Kashmir घाटी को लेकर और Kashmir की जो इस समय सिचुएशन बनी हुई है उस पर चर्चा हो सकती है। और इसी के लिए अमित शाह और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के बीच एक बैठक हो रही है, जिसमें मैं आपको बता दूं कि कल भी अमित शाह की तरफ से जितने भी सुरक्षाकर्मी हैं, जितने भी उच्च स्तर के सुरक्षाकर्मी हैं, उनके साथ उन्होंने कल भी एक बैठक ली है और जिसमें सिक्योरिटी के लिहाज से पूरी जांच पड़ताल की गई है और जिसमें उन्होंने पूरी बात की है। लेकिन आपको बता दें कि Kashmir घाटी के लिए कई बड़े फैसले लिए ले लिए भी जा चुके हैं, जो जानकारी मैं पूरी आप तक अभी पहुंचाने जा रहा हूं। सबसे बड़ी जानकारी सबसे पहले आप सुन लीजिए कि पहली बार Kashmir में महिलाओं की भी अब जांच की जाएगी। जी हाँ, ये समय की बड़ी खबर जो आप तक हम पहुंचा रहे हैं। और इसमें मैं आपको बता दूं, जिस तरह से आतंकवादियों की तरफ से निर्दोष लोगों को टारगेट किया जा रहा है, उसी को मद्देनज़र रखते हुए Kashmir में जितने भी जहां पर सार्वजनिक स्थल हैं वहां पर सीआरपीएफ महिला कर्मियों को अब डिप्लॉय कर दिया जा रहा है और वहां पर अब महिला कर्मियों को डिप्लॉय किया जाएगा। और ये 30 सालों में अब पहली बार ऐसा होने जा रहा है जहां पर महिला सुरक्षाकर्मी रहेंगी और जितने भी सार्वजनिक स्थल हैं, बाज़ार हैं या फिर भीड़ भाड़ वाली जगहें हैं, वहां पर अब महिलाओं की भी जांच की जाएगी Kashmir घाटी में। ये इस समय की बड़ी खबर जो है वो सामने आ रही है। और मैं आपको बता दूं, श्रीनगर समेत सभी जितने भी प्रमुख शहर हैं वहां पर महिला सीआरपीएफ को डिप्लॉय किया जाएगा और महिलाओं की भी अब जांच की जाएगी और सुरक्षा के लिहाज से कहीं पर भी कोई चूक ना हो, इसका पूरा पूरा अब ख्याल रखा जाएगा। इसी के साथ साथ और बड़ी जानकारी ये है कि इसके साथ साथ अब सरकार ने कहीं ना कहीं सुरक्षा के लिहाज से सीट बेल्ट बांध ली है और इसी के लिए एनआईए, आईबी और रा के जो वरिष्ठ अधिकारी हैं वो अब Kashmir में बैठकर इसकी पूरी जांच करेंगे कि जो जो हत्या की जा रही है, जो टारगेट किलिंग्स की जा रही है, आखिर इसके पीछे है कौन और इसका पूरा पर्दाफाश किया जाएगा। और इसके लिए मैं आपको बता दूं कि आईबी, एनआईए और साथ ही साथ इसमें रॉ, ये एजेंसियां अब इस पर ज़ोरों शोरों से काम करने जा रही हैं और दर्जनों इनके जो लोग हैं वो कश्मीर में अब इसकी पूरी जांच करेंगे और गहराई तक जाएंगे और इसका पर्दाफाश करेंगे कि आखिरकार इन सब जो टारगेट किलिंग्स की जा रही हैं इनके पीछे है कौन। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं, 23 अक्टूबर को गृह मंत्री अमित शाह सीधे कश्मीर घाटी में जाने वाले हैं, उसके बाद जम्मू आएंगे और वहां पर भी सुरक्षा के लिहाज से ही सबसे ज़्यादा बातचीत की जाएगी, सुरक्षा को लेकर बातचीत की जाएगी। और इसी के साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि सेना प्रमुख आज जम्मू कश्मीर के दौरे पर हैं और रजौरी पुंछ में जाएंगे और वहां पर जा चुके हैं और वहां पर जाकर सुरक्षा के क्या इंतज़ाम हैं, सुरक्षा को लेकर समीक्षा की जाएगी उनकी ओर से और देखा जाएगा कि जिस समय ये वो समय है जब कश्मीर घाटी में तो तनाव है ही है, लेकिन इसके साथ साथ अगर रजौरी पुंछ की बात की जाए जम्मू रीजन के, तो वहाँ पर भी तनाव बना हुआ है आतंकवाद को लेकर। और आज आपको बता दें नौवां दिन है और अभी तक इस तरह की कोई भी जानकारी सामने नहीं आ पाई है कि पुंछ के जंगलों से हमारे सुरक्षा बलों को, हमारे सुरक्षा कर्मियों को कामयाबी हासिल हुई हो। हालांकि आपको बता दें हमारे नौ जवान अभी तक शहीद हो चुके हैं, लेकिन जल्द ही वहां से भी अच्छा समाचार सुनने को मिलेगा। सेना प्रमुख वहां पहुंच चुके हैं और सुरक्षा के लिहाज से समीक्षा करेंगे और रजौरी पुंछ में देखेंगे कि किस तरह की सुरक्षा व्यवस्था है। और इसी के साथ साथ अब जो घाटी में बड़ा फैसला लिया गया है कि अब महिलाओं की भी वहां पर जांच होगी और 30 साल के बाद ऐसा फैसला लिया गया है। आप समझ सकते हैं कि एक लंबा अरसा, हालांकि जिस समय आर्टिकल 370 हटाया गया था उस समय भी इस तरह की कोई बात सामने नहीं आई थी, उस समय भी इस तरह का फैसला नहीं लिया गया था, लेकिन अब कहीं ना कहीं टारगेट किलिंग्स हो, हो रही हैं, तो इसमें सरकार अब किसी भी तरह से कोई भी चूक नहीं करना चाहती है, सुरक्षा बल कहीं ना कहीं चूक नहीं करना चाहते हैं। इसीलिए अब जो कश्मीर में महिलाएं हैं उनकी भी जांच की जाएगी, जितने भी सार्वजनिक स्थल हैं वहां पर सीआरपीएफ की महिलाओं को डिप्लॉय किया जाएगा और इसके साथ साथ उनकी भी अब जांच की जाएगी। तो ये बड़े फैसले जो हैं इस समय की जो बड़ी खबर सामने आ रही है वो कश्मीर घाटी के लिए लिए जा रहे हैं और एजेंसियों को भी तैनात कर दिया गया है, भारी स्तर पर दर्जनों लोगों को तैनात कर दिया गया है ये देखने के लिए कि आखिरकार इन सब टारगेट किलिंग्स के पीछे है कौन और इसका पर्दाफाश जल्द ही ये सब एजेंसियां कर देंगी, ऐसी तो उम्मीद जताकर हम चल ही सकते हैं। लेकिन कश्मीर के लिए जिस तरह से अब ये बड़े फैसले लिए जा रहे हैं, आने वाले समय में इसका क्या असर देखने को मिलता है? क्या जिस तरह से महिलाओं की भी जांच होगी और साथ ही साथ एनआईए, रॉ, ये सब एजेंसियां तैनात की जा रही हैं, इसके पीछे की टारगेट किलिंग्स जो हो रही हैं इसके पीछे की पूरी जड़ जानने के लिए, तो कहीं ना कहीं आप ये मानकर चल सकते हैं कि आने वाले समय में कश्मीर के हालात बेहतर भी हो सकते हैं। लेकिन आज जो मीटिंग चल रही है इस समय प्राइम मिनिस्टर और अमित शाह के बीच, वो भी देखने वाली बात होगी कि क्या बड़े फैसले लिए जाते हैं। कल शाम को हमने आपको एक खबर दिखाई थी जहां पर हमने आपको बताया था कि किस तरह से कश्मीर घाटी के तीन डिस्ट्रिक्ट्स में और कुछ जगहों पर, उन तीन डिस्ट्रिक्ट्स की कुछ जगहों पर इंटरनेट सर्विसेज भी सस्पेंड कर दी गई हैं अगले ऑर्डर्स आने तक, क्योंकि ये प्रिकॉशनरी मेजर्स के तौर पर लिया गया है और प्रिकॉशन के तौर पर वहाँ पर इंटरनेट सर्विसेज बंद की गई हैं। लेकिन इंटरनेट सर्विसेज तो वहाँ पर बहाल हो जाएंगी, लेकिन आतंकवाद पर लगाम कैसे लगेगा, इस पर अब पूरी तरह से काम किया जा रहा है। और अमित शाह और प्राइम मिनिस्टर के बीच की जो मीटिंग है उससे निकलकर क्या कुछ सामने आएगा, ये भी देखना बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा। देखते रहिए Channel 1, ज़्यादा खबरों के लिए फिर जुड़ेंगे किसी और अपडेट के साथ। नमस्कार।